हेलो my dear friends, स्वागत है आपके अपने चैनल study IQ premium में। आज के हम इस वीडियो में देखेंगे टेन महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके cooking क्वेश्चन से रिलेटेड होंगे, जिसमें आपके water carrier, tebal boy, masalchi और कुक, ये तीनों ही ट्रेड के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और ये प्रीवियस ईयर एग्जामों में पूछे गए क्वेश्चन हैं। कुछ हमने जो अपनी ओर से आपके लिए जो पूछे जा सकते हैं उन क्वेश्चनों को इंक्लूड किया है। इसी की कोई प्रॉपर बुक नहीं है, आप हमारी वीडियो से ही इसको पढ़ सकते हैं और बड़े ही शानदार क्वेश्चन है। किस प्रकार से आपके क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा सकते हैं उसका जो है आपको एक ब्यौरा आपको मिल जाएगा और यहाँ से क्वेश्चन भी आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, बैंक बैंक किए गए खाद्य पदार्थ के लिए जो रखा जाता है, बैंक का मतलब है जहाँ पे जैसे हम रख देते हैं फ्रीज वगैरह में स्टोर करके किसी खाद्य पदार्थ को, बेकिंग सोडा का उपयोग क्यों किया जाता है? तो बेकिंग सोडा का उपयोग जो है बैंक किए गए खाद्य खाद्य पदार्थ में क्यों किया जाता है, तो ये आपसे यहाँ पे पूछा है। तो देखिए इसका क्या कारण हो सकता है, तो इसका जो उपयोग किया जाता है किण्वी कारक के रूप में किया जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा, आपने पढ़ा होगा आपके टेंथ या ट्वेल्थ में ये किण्वी कारक के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। तो किण्वी कारक आपने टेंथ या ट्वेल्थ में ज़रूर पढ़ा होगा इसके बारे में। ठीक है, तो हम डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन कुछ इसमें पूछे गए हैं 2019 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है, अधिक मीठी बनी किसी डिश को आप कैसे ठीक कर सकते हैं? तो देखिए, अधिक अगर मीठा हो जाता है तो उस डिश को आप किस प्रकार से यहाँ पे ठीक कर सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे आपसे पूछा है, तो ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर जाएगा बिल्कुल नींबू तथा नींबू पानी का निचोड़ डालकर इसको हम थोड़ा जो है इसके जो मीठेपन को है कम कर सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर मीठा ज़्यादा होता है तो उसमें हम थोड़ा सा नींबू का रस इसमें डाल सकते हैं जिससे मीठा जो है कम हो सकता है। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी बंगाली मिठाई नहीं है? Which of this is a Bengali sweets? तो इनमें से कौन सी है जो कि बंगाल की मिठाई है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए ये भी बंगाल की मिठाई नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, तो बचा एक रसगुल्ला। तो ये आपकी जो है बंगाल की मिठाई है, ध्यान रखेंगे बी ऑप्शन इसका, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, तो इससे रिलेटेड आप जितने भी क्वेश्चन हैं वहाँ पे पढ़ सकते हैं। हमारी ये सीरीज़ रेगुलर चलेगी, आप इससे जुड़ सकते हैं, अपने साथियों के साथ शेयर कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। हैदराबादी भोजन निम्न में से किस भोजन का मिश्रण है? हैदराबादी जो भोजन है निम्न में किसका भोजन का मिश्रण है? देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुगलई, लखनवी और फारसी। इसको आप इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं, ठीक है। जो मैं नाम बता रहा हूँ यहाँ पे, तो इसको आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हैं आराम से, ये आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। जो भी रेसिपी मैं बताता हूँ यहाँ पे, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। हैदराबादी जो भोजन है आपका मुगलई, लखनवी और फारसी, इन सभी भोजनों का मिश्रण है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन, स्मोक पॉइंट शब्द का अर्थ क्या है? तो देखिए ये बहुत बार पूछा जाता है, स्मोक पॉइंट शब्द क्या है जो खाना बनाने के समय आपका यूज़ होता है। तो what does the term smoke point mean, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये क्या होता है स्मोक पॉइंट? बिल्कुल ध्यान रखेंगे आज से। देखिए वह बिंदु जब तेल जलने लगता है और उसमें से धुआं जो आने लगता है उसको आप कहते हैं स्मोक पॉइंट, ठीक है। cooking भाषा में आप इसको स्मोक पॉइंट कहेंगे, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, प्रिंट जेल जैसे आकार की मिठाई जो चीनी की गाढ़ी चाशनी में होती है। देखिए प्रिंट जेल जैसी जो आकार की मिठाई है जो कि चीनी के गाढ़ी चाशनी में आपकी होती है, तो ऑप्शन में आप देख सकते हैं कौन कौन सा बनता है। तो गाजर का हलवा भी बनता है, जलेबी भी आपकी बनती है, गुलाब जामुन भी चाशनी में बनती है और रसगुल्ला भी। तो यहाँ पे पूछा है प्रिंट जेल जैसी, तो देखिए प्रिंट जेल क्या होता है, तो इस प्रकार से जो टेढ़ी मेढ़ी जो आपकी बनती है क्या होगी, तो आपको पता होगा टेढ़ी मेढ़ी क्या बनती है, जलेबी। बिल्कुल इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जलेबी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रिंट जेल जैसे आकार की मिठाई जो चीनी की गाढ़ी चाशनी में होती है उसे क्या कहते हैं, जलेबी। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन अगला है, ब्रेंडेज करने का क्या अर्थ है? देखिए ब्रेंडेज करने का क्या अर्थ है आपसे यहाँ पे पूछा है, ये इंग्लिश का शब्द है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है बहुत ही ज़्यादा। बिल्कुल ब्रेंडेज, देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए ब्रेंडेज होता है जैसे हम पहले हम खुले बर्तन में सब्ज़ी वगैरह बनाते थे तो टाइम लगता था बहुत ज़्यादा, गैस भी बहुत ज़्यादा फूकती थी और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता था। उसके बाद हमारे पास आए कुकर, जो कि छोटा होता है, उसमें सीटी लगी होती है और वो बंद होता है, ठीक है, बंद होता है। उसमें जो है जल्दी से अपना थोड़ा सा पानी डाल करके सब्ज़ी वगैरह डाल देते हैं और वो पाँच या तीन चार मिनट में आपका पक जाता है। क्यों पक जाता है? क्योंकि उसमें प्रेशर होता है, वो प्रेशर जो है बाहर नहीं निकल पाता है भाप का, ठीक है। तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इस हिसाब से, किसी बंद बर्तन में थोड़ी मात्रा में तरल पदार्थ में खाना पकाना, ठीक है। तो ये खाना जो पकाने की प्रक्रिया है इसको क्या कहते हैं, ब्रेंडेज करना, ठीक है। ब्रेंडेज जो है ये जो कुकर में जो खाना बनता है उसको बोलते हैं, ठीक है। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा। चलिए अगला क्वेश्चन, किसी सब्जी को विवरण करने का क्या मतलब होता है? अगर किसी सब्जी को आप दर्शाएंगे या उसको साफ़ करेंगे या उसको बनाने के लिए तैयार करेंगे, उसका विवरण किस प्रकार से आप करेंगे, ठीक है, ब्लीचिंग जो बोलते हैं, ठीक है, विवरण का मतलब है ब्लीचिंग, साफ़ सफाई जो करते हैं शुरुआत में, किस प्रकार से आप उसकी जो है, जैसे बाज़ार से लाए तो उसको किस प्रकार से आप धोएंगे या सुखाएं, बनाने के लिए तैयार करेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल देखिए सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, ठंडे जल में, शीत जल मतलब ठंडे जल में डालने से पहले उसे उबले हुए पानी से गर्म करना या उसमें डुबो करके उसे निकाल लेना, जिससे उसके कीटाणु या कोई भी जो आप पेस्टिसाइड या जो भी दवा वगैरह उस पर लगी होती है सारी उसमें निकल जाए। तो उसके बाद हम उसको शीतल जल में बनाते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में कौन सा चावल का बना आंध्र का लोकप्रिय डिश है? आंध्र प्रदेश का जो लोकप्रिय डिश है इनमें से कौन सा है जो कि चावल का बना होता है, ठीक है, घी चावल, चिन्नाना, मोसरन्ना या बिरयानी। तो देखिए आंध्र प्रदेश का जो लोकप्रिय डिश है, बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपने देखा होगा हैदर हैदराबादी बिरयानी। तो हैदराबाद कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। तो बिरयानी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आप बिल्कुल मिला करके रेगुलेट करके आसानी से क्वेश्चनों के आंसर दे सकते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार से क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो बिरयानी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में लोकप्रिय डिशों पकवानों में से किसका उद्भव दक्षिण भारत में हुआ है? तो इनमें से कौन सा पकवान है जिसका जो उद्भव है, जिसका जो जन्म है दक्षिण भारत में हुआ है? तो क्या हो जाए इसका राइट आंसर? बिल्कुल देखिए इसका जो दक्षिण भारत का जो उद्भव हुआ है ये हुआ है आपके मूली गतवानी सूप, ठीक है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मूली गतवानी सूप। इसको आप गूगल पर भी सर्च मार सकते हैं, मूली गतवानी सूप क्या होता है। तो ये एक चावल का बना होता है, चावल इसमें होता है और इसमें आपकी गाजर भी डाल सकते हैं, सब्ज़ी वगैरह इसमें डाल सकते हैं, गाजर वगैरह। उसके बाद इसका सूप बनाया जाता है, उसे बोलते हैं मूली गतवानी सूप, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इसका राइट आंसर। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कैसे लगे क्वेश्चन आपको ज़रूर बताएं और आने वाले वीडियो को पाने के लिए हमारे साथ ज़रूर जुड़ जाएं, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें और अपने साथियों के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें जिनका भी कुक का आपका एग्ज़ाम आ रहा है आने वाले समय में, उनके साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। सपोर्ट करें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बड़ी मुश्किल से आपके लिए ये जो आपके क्वेश्चंस हैं हम ढूंढ करके लाते हैं आपके लिए, जो पिछले एग्ज़ामों में पूछे गए हैं ये आपके ज़्यादातर नहीं मिलते हैं, क्योंकि ये ऑफलाइन एग्ज़ाम हुए थे, पिछले जो एग्ज़ाम्स हैं उनके क्वेश्चन जो हैं आपको नहीं प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही रामबाण रहेंगे। तो चलिए इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।